यहाँ पे हमें एक cylindrical टैंक की कैपेसिटी दी गई है 1848 मीटर क्यूब और इसके बेस का diameter दिया गया है 14 मीटर। तो हमें इस टैंक की जो डेप्थ है वो फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले इसके जो बेस का diameter है वो राइट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे diameter कितना दिया गया है, ये दिया गया है 14 मीटर। इसकी निकाल लेते हैं हम यहाँ पे रेडियस। तो रेडियस जो है वो होती है diameter की हाफ, तो ये हो जाएगा 14 अपॉन टू। तो इसको कट करके आएगा यहाँ पर 7 मीटर, ठीक है। अब यहाँ पे इसकी जो कैपेसिटी है मैं वो राइट कर लेता हूँ। तो कैपेसिटी कितनी दी गई है, ये दी गई है 1848 मीटर क्यूब, ठीक है। तो कैपेसिटी यहाँ पे हम क्या कंसिडर करेंगे, इसको वॉल्यूम, और इसका वॉल्यूम निकालने का जो फॉर्मूला होता है सिलेंडर, सिलेंडर का, ये क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच, ठीक है। यहाँ पे मैं राइट कर दूंगा 1848। देखिए यहाँ पे पाई की वैल्यू राइट कर लेते हैं twenty two upon seven, radius है यहाँ पे सेवन, आर स्क्वायर है तो मैं दो बार राइट करूंगा सेवन एंड मल्टीप्लाई में ये एच, तो यहाँ पे 1848 आ जाएगा, सेवन से सेवन कट हो जाएगा यहाँ पे, तो एच it equal to आ जाएगा 1848 एंड यहाँ पे जो मल्टीप्लाई में है इस एच के वो इसके डिवीजन में आएगा, तो ये आ जाएगा 22 मल्टीप्लाई में सेवन। तो कट कर लेते हैं सेवन से, तो ये आ जाएगा सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू एंड सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। ट्वेंटी टू से कट कर लेते हैं तो ट्वेंटी टू वन जा, ये ट्वेंटी टू वन जा, ट्वेंटी टू टू जा, तो ये आ जाएगा हमारे पास 12 मीटर। तो इस तरह से जो टैंक की डेप्थ है वो हमारे पास आ जाएगी 12 मीटर।